हेलो फ्रेंड्स, आज है 1 मई और आज का Current Affairs हम देखेंगे। एक नंबर क्वेश्चन है, हाल में ही कौन सीमा सड़क संगठन में कमांडिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला बनी है? ये हैं Vaishali S Hiwase. Question number दो, तीस अप्रैल को कनाडा ने भारत को कितने मिलियन डॉलर का दान दिया है? ये दस मिलियन डॉलर का दान दिया है। Question number three, Bharat Biotech ने राज्यों के लिए कोवैक्सीन की कीमत छः सौ रुपये से घटाकर कितने रुपये कर दी है? चार सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर चार, तीस अप्रैल को हर वर्ष मनाया जाने वाला अंतर्राष्ट्रीय जैस दिवस पहली बार यूनेस्को द्वारा कब घोषित किया गया था? ये नवंबर 2011 में पहली बार घोषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत के किस आईआईटी संस्थान ने नाइट्रोजन जनरेटर को ऑक्सीजन जनरेटर में बदलने का रास्ता निकाला है? ये काम आईआईटी बॉम्बे ने किया है। क्वेश्चन नंबर छः, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया है? उनतीस अप्रैल को, और इसका विषय है नृत्य का उद्देश्य। क्वेश्चन नंबर सात, वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय और एशियाई महिला कौन बनी है? कीर्ति करंत। यह बेंगलुरु स्थित centre for wild life studies की वैज्ञानिक हैं। यह पुरस्कार वाइल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ, जापानी sports wear brand A S I C S के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? रविंद्र जटे-, जडेजा, ये क्रिकेटर हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, कार्मिक मंत्रालय ने व्यय सचिव टी वी सोमनाथन को किस पद पर नियुक्त किया है? ये वित्त सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर दस, कौन सा खिलाड़ी आईपीएल में पचास अर्धशतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? David Warner. Question number दस, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में स्थित वेदांता के ऑक्सीजन प्लांट को फिर से खोलने की मंजूरी दे दी है? तमिलनाडु राज्य में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर बारह, किस देश के स्पुतनिक वी के आपातकालीन उपयोग के लिए मंजूरी दी है? बांग्लादेश ने। क्वेश्चन नंबर तेरह, हाल ही में किस देश ने robot prototype N E O zero one clear space debris launch किया है? चीन ने। इसका उद्देश्य अंतरिक्ष में छोटे खगोलीय पिंडों का निरीक्षण करके अंतरिक्ष मलबे को हटाना है। एन ई ओ जीरो वन अंतरिक्ष यान द्वारा पीछे छोड़े गए मलबे को पकड़ने के लिए एक जाल का उपयोग करेगा और फिर अपने विद्युत प्रणाली से इसे जला देगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य या यूनियन टेरिटरी के लिए G N C T D अधिनियम लागू किया है? दिल्ली। इसमें अधिसूचित किया गया है कि अब दिल्ली सरकार का अर्थ उपराज्यपाल है। Government of national capital territory of Delhi, ये G N C T D का फुल फॉर्म है।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कौन सा संगठन कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई में मदद के लिए भारत को सात हज़ार ऑक्सीजन कंसंट्रेटर प्रदान करेगा? डब्ल्यू एच ओ। इसका full form World Health Organization है। क्वेश्चन नंबर सोलह, मोटर मार्गों पर कानूनी रूप से स्वचालित कारों यानी सेल्फ ड्राइविंग के उपयोग को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? United Kingdom. सत्रह नंबर क्वेश्चन, पांचवी पीढ़ी की Python five air to air missile का पहला सफल परीक्षण किसने किया है? डीआरडीओ। इसका full form Defence Research and Development Organisation है। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस देश के नुवान जोयसा पर मैच फिक्सिंग के मामले में छः साल का प्रतिबंध लगाया गया है? श्रीलंका। ये श्रीलंका के खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस भारतीय कंपनी को टाइम पत्रिका की सौ सबसे प्रभावशाली कंपनियों की पहली सूची में शामिल किया गया है? बायजूस एंड जियो प्लेटफॉर्म को। ये टाइम पत्रिका अमेरिका की मशहूर पत्रिका है। क्वेश्चन नंबर बीस, किस शहर के जिला प्रशासन ने एक अनूठी ऑक्सीजन ऑन व्हील्स पहल शुरू की है? करनाल। ये हरियाणा का एक शहर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, हाल ही में चर्चे में रहा दंतक परियोजना का संबंध किस देश से है? ये भूटान से है। इसके साठ साल पूरे हुए हैं। यह उन्नीस सौ इकसठ में इसकी शुरुआत हुई थी जवाहरलाल नेहरू के समय में। क्वेश्चन नंबर बाईस, सरकार ने किस वर्ष तक सत्रह मिलियन टन सरसों उत्पादन का लक्ष्य रखा है? 2025 से 26 तक। क्वेश्चन नंबर तेईस, कौन सा देश ट्रैकोमा को समाप्त करने वाला दूसरा अफ्रीकी देश बन गया है? गैम्बिया। इसके पहले घाना बना था। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस बैंक ने अपने मर्चेंट स्टैक के लॉन्च की घोषणा की है? आईसीआईसीआई बैंक ने। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविशील्ड टीके की कीमत कितने रुपये कम की है? सौ रुपये। अब इसका रेट तीन सौ रुपया है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, आयुष्मान भारत दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तीस अप्रैल को। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसने भारत में अपने यूजर के लिए एक कोविड अस्पताल निर्देशिका शुरू की है? ट्रू कॉलर ने। इसमें कोविड नामित अस्पताल का पता और नंबर दिया रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, हाल ही में अपोलो इलेवन मिशन के किस सदस्य का निधन हो गया है? एस्ट्रोनॉट माइकल कोलिंस का। Thank you, thank you दोस्तों।